हम लोग S T S C act उन्नीस सौ नवासी को देख चुके हैं। अब उसी से संबंधित हम लोग प्रश्न माला देख लेते हैं या अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं, जो जिस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये उन्नीस सौ नवासी एक्ट से संबंधित हैं सभी क्वेश्चन और इन्हें सॉल्व करते हैं हम लोग। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, अनुसूचित जाति और जनजाति अनुसूचित जनजाति अत्याचारण निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी का विस्तार कहाँ तक है? तो आपको बता दें दो हज़ार उन्नीस से पहले जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे भारत में लागू था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में जैसा कि आप लोगों को पता है तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए जम्मू कश्मीर से हटा दी गई है, पैंतीस ए। तो अब दो हज़ार उन्नीस से संपूर्ण भारत के क्षेत्र पर लागू होगा, आप लोगों को याद रखना है। दूसरा है दूसरा क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी लागू कब हुआ? तो आप लोगों को याद रखना है तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे। इसे राष्ट्रपति की स्वीकृति कब मिली थी आपको पता है ना, अपने अगर lecture देखा है तो आपको सब सॉल्व कर लोगे सभी क्वेश्चन। सितंबर ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ नवासी, ठीक, और इस लागू हुआ तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को। तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन क्या है, क्या अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार अधिनियम निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत अत्याचार से संबंधित अपराधों से पीड़ित व्यक्तियों को राहत देने का और उसके पुनर्वास का प्रावधान किया गया है? तो आपको याद रखना है हाँ किया गया है, तो ए ऑप्शन सही है इसमें। चौथा क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निषेध अधिनियम उन्नीस सौ नवासी भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो आपको जैसे का पता है अनुच्छेद सत्रह, ए ऑप्शन सही है इसमें चार में। फिर है पांचवा क्वेश्चन, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत शब्द अत्याचार का अर्थ है, तो इसका अर्थ है उक्त अधिनियम की धारा तीन के अंतर्गत दंडनीय कोई भी अपराध, ठीक है, बी ऑप्शन सही है पांच का। अब बात करते हैं छठवें क्वेश्चन की, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों का वही अर्थ है, जो संविधान की के अनुच्छेद तीन सौ छियासठ के खा खंड तीन सौ छियासठ के चौबीस में खंड और पच्चीस में है। ठीक है, तो इसमें बी ऑप्शन है सात छठवें का। फिर है हमारा सातवां क्वेश्चन, विशेष न्यायालय से अभिप्रेत है, तो आपको याद रखना है धारा चौदह में विशेष न्यायालय के रूप में विनिर्दिष्ट कोई सेंशन न्यायालय होगा। फिर है आठवां क्वेश्चन, विशेष लोक अभियोजक से अभिप्रेत है, तो याद रखना है उपयुक्त दोनों, मतलब विशेष लोक अभियोजक के रूप में विनिर्दिष्ट लोक अभियोजक और धारा पंद्रह में निर्दिष्ट अधिवक्ता। फिर है धारा क्वेश्चन नंबर नौ, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम में कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया है किंतु उन्हें परिभाषित नहीं किया गया, तो उसका अर्थ कानून के किस संहिता से लगाया जाएगा? तो याद रखना नौ, दंड प्रक्रिया संहिता से, सी ऑप्शन सही है। बात करते हैं हम लोग दसवें क्वेश्चन की। अनुसूचित जाति और जनजाति के प्रति दंडनीय अपराध अत्याचारों के वर्णन संबंधी अधिनियम की किस धारा में वर्णित है? तो आपको याद रखना है धारा तीन में। ग्यारहवां क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचारण अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा तीन के तहत कौन से वर्ग के व्यक्ति को अभियुक्त बनाया जा सकता है? तो आपको याद रखना है इसमें कोई भी व्यक्ति जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है। ठीक, फिर ग्यारहवा ग्यारह हो गया, बारहवा बारहवा क्वेश्चन बारहवा क्वेश्चन तो इसमें अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के नवासी के प्रावधान निम्न में से किस परिस्थिति में आकर्षित होते हैं? तो याद रखिए सी ऑप्शन सही है, जब परिवादी अनुसूचित जात जनजाति का सदस्य हो और अपराधी अनुसूचित जनजाति अथवा अनुसूचित जाति का सदस्य नहीं है। फिर है तेरह, कौन सा क्वेश्चन तेरह, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे उन्नीस सौ नवासी के अधीन कोई भी अपराध केवल ऐसे व्यक्ति द्वारा कारित किया जा सकता है जो अनुसूचित जाति और जनजाति का नहीं है। तो याद रखिए ये सही है ऑप्शन है। फिर है चौदह चौदह नंबर का अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा तीन दो के तहत अभियुक्त अग्नि या विस्फोटक पदार्थ द्वारा अपराध करता है तो उस पर कितना दंड अधिरोपित किया जा सकता है? तो याद रखिए चौदह, तो इसमें सात वर्ष तक का कारावास और जुर्माना, न्यूनतम सजा छः मास की। सी ऑप्शन सही है। फिर है पंद्रहवा, विधि विरोध अनिवार्य श्रम अस्पृश्यता का आचरण समझा जाएगा जब कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को मजबूर करता है। तो याद रखिए इसमें उपयुक्त सभी कार्य, पशुओं का शव उठाने हेतु, किसी पशु की खाल खींचने या हटाने हेतु, बुहारना या सफाई हेतु। फिर है हमारा सोलहवां, कौन सा है क्वेश्चन सोलह, यदि किसी अनुसूचित जाति के व्यक्ति को मृत्युदंड से दंडनीय अपराध में दंडित कराने की आशय से मिथ्या साक्ष्य देता है तो उसे कितना दंड दिया जा सकता है? तो याद रखिए इसमें आजीवन कारावास प्लस जुर्माना। फिर है सत्रह, का जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, खा जो अनुसूचित जाति का सदस्य है के विरुद्ध हत्या के अपराध के मामले में झूठी गवाही देता है कि जिसके फलस्वरूप खा दोषी सिद्ध पाया जाकर उसके विरुद्ध मृत्युदंड का कार्यान्वयन हो जाता है तो का जो मेंबर था निम्न दंड का भागी होगा। तो याद रखिए इसमें मृत्युदंड, अगर मृत्युदंड खा को हो जाता है तो खा, का को भी मृत्युदंड होगा। फिर अठारह क्वेश्चन, कोई व्यक्ति जो अनुसूचित जाति का या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के सदस्यों को उसके मकान, गांव या निवास के मूल स्थान को छोड़ने हेतु विवश करता है या कराता है तो वह दंडनीय होगा। छः माह से कम ना होने वाले परंतु जो पाँच वर्ष तक हो सकता है और कारावास, छः माह से पाँच वर्ष तक और प्लस कारावास का ए ऑप्शन सही है। उन्नीसवां क्वेश्चन, का जो अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, खा के रहने के मकान में जो अनुसूचित जाति का सदस्य है आग लगा देता है, का निम्नांकित में से किस दंड के से दंडनीय होगा? तो याद रखिए ये होगा आजीवन कारावास से, सी ऑप्शन सही है। फिर है बीसवां क्वेश्चन, का जो अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, खा को जो कि एक अनुसूचित जाति का सदस्य है बेगार करने के लिए विवश करता है तो वह अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत निम्नांकित निम्नांकित में से किस कारावास से दंडित किया जा सकता है? तो आपको याद रखना है बीस का है सी, न्यूनतम छः माह और जो पाँच वर्ष तक हो सकता है।
फिर है इक्कीसवां क्वेश्चन, कौन सा है इक्कीसवां, क्या अनुसूचित जाति के स, किसी सदस्य को उसके जाति सूचक शब्दों का उपयोग करते हुए संबोधित करना अधिनियम की धारा तीन एक एक्स के अंतर्गत अपराध गठित किया गठित करेगा? तो इक्कीस का हाँ, यदि शब्दों को जनता के दृष्टिगोचर किसी स्थान में उसको अपमानित करने के आशय से उच्चारित किया गया हो, डी ऑप्शन है इसमें। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग बाईस, अधिनियम की धारा तीन एक्स तीन वो टेन था, याद रखना, ये है इलेवन की अंतर्गत अपराध में भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन तथा के अंतर्गत दंडनीय अपराध के तत्व सम्मिलित हैं। तो इसमें है ए, भारतीय दंड संहिता की धारा पाँच सौ नौ के तहत। फिर तेईसवां क्वेश्चन है, अनुसूचित जनजाति के सदस्यों द्वारा उपयोग में लाए जा रहे किसी जलाशय के पानी को दूषित करने वाले व्यक्ति को कितना दंड दिया जा सकता है? तो आपको याद रखना है, इसमें है पाँच वर्ष तक का कारावास प्लस जुर्माना, सी ऑप्शन सही है। फिर है चौबीसवां क्वेश्चन, कौन सा चौबीसवां, एक लोक सेवक जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, धारा तीन के अधीन दंडनीय अपराध करता है तो वह दंडित किया जा सकता है। तो एक वर्ष या अधिक अवधि के कारावास से, किंतु जो उस अपराध के लिए उपदंडित वो बंधित दंड तक हो सकेगी। फिर है पच्चीसवां, तो याद रखें डी ऑप्शन सही। पच्चीस, अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति अधिनियम के अंतर्गत किसी अपराध के लिए अधिकतम दंड क्या दिया जा सकता है? तो याद रखिए मृत्यु दंड, सी ऑप्शन सही है। फिर है छठ छब्बीसवां क्वेश्चन, कौन सा छब्बीसवां का जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, किंतु अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के किसी सदस्य को अपना मकान, गांव या अन्य निवास छोड़ने के लिए के लिए मजबूर या कराए करेगा या कराएगा तो वह दंडनीय होगा। कारावास, ये ऑप्शन सही है, कारावास से जिसकी अवधि छः मास से कम नहीं होगी किंतु जो पाँच वर्ष तक की हो सकेगी। फिर है सत्ताईस क्वेश्चन नंबर है सत्ताईस क्वेश्चन नंबर कौन सा है सत्ताईस, एक लोक सेवक जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, इस अधिनियम के अधीन उसके द्वारा पालन किए जाने के लिए अपेक्षित अपने कर्तव्यों की जानबूझ के उपेक्षा करेगा तो वह दंडनीय होगा। तो सत्ताईस का सी ऑप्शन सही है, कारावास से जिसकी अवधि छः मास से कम नहीं होगी किंतु जो एक वर्ष तक की हो सकेगी। फिर अट्ठाईस है, कौन सा क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, जब कोई जब कोई व्यक्ति लोक सेवक होते हुए किंतु अनुसूचित जनजाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य ना होते हुए जानबूझकर अपने कर्तव्यों जिनका अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति अधिनियम के अधीन जिस जिसका पालन किया जाना अपेक्षित है की उपेक्षा करता है तो कम से कम कितने कारावास से दंडित होगा वो? तो याद रखिए छः महीने। ए ऑप्शन सही है। बात करते हैं अगला है क्वेश्चन हमारा उनतीस का, एक लोक सेवक जो अनुसूचित जाति या जनजाति का सदस्य नहीं है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत अपने कर्तव्यों की जानबूझकर उपेक्षा करता है तो वह दंडनीय होगा। तो याद रखिए वो आ और बा दोनों सही है, कारावास से जिसकी अवधि छः माह से कम नहीं होगी और एक वर्ष की अवधि तक के कारावास की। तो याद रखिए सी ऑप्शन सही है इसमें। फिर तीस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस में, कोई व्यक्ति जो अध्याय दो के अधीन किसी अपराध के लिए पहले ही दोष सिद्ध हो चुका है, दूसरे अपराध या उसके पश्चात किसी अपराध के लिए दोष दोष सिद्ध किया जाता है तो वह दंडनीय होगा। तो याद रखिए कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष से कम नहीं होनी होगी, किंतु जो उस अपराध के लिए उपदंडित दंड तक हो सकेगी। फिर है हमारा इकतीसवां क्वेश्चन, तीस का सी है याद रखना। इकतीस, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा सात के तहत न्यायालय विचारण की अवधि के दौरान संपत्ति की कुर्की करने के लिए स्वतंत्र होगा। इकतीस, हाँ ये ऑप्शन सही है। बत्तीस का बात करें, बत्तीस नंबर क्वेश्चन, क्या अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत दंड अधीन निर्गणित निर्णित करने वाला न्यायालय किसी व्यक्ति को कारावास की सजा अधिनिर्णित करने के साथ ही साथ उसकी संपत्ति के भी सम संपहरण का आदेश अधिग्रहण का आदेश दे सकता है? तो बत्तीस, हाँ ठीक है, डी ऑप्शन है बत्तीस में। फिर तैंतीस ऑप्शन है, तैंतीसवां क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत अपराधी के बारे में उपधारणा का प्रावधान किया गया है। तो तैंतीसवां क्वेश्चन है धारा आठ के तहत। फिर है चौंतीसवां क्वेश्चन, सी ऑप्शन है इसमें, ठीक है। चौंतीसवां क्वेश्चन है, इस अधिनियम के तहत किसी अपराध के लिए अभियोजन में यह साबित हो जाता है कि अभियुक्त ने संदेहास्पद इस्पात व्यक्ति को वित्तीय सहायता की है, जो विशेष न्यायालय जब तक तत्व प्रतिकूल साबित ना किया जाए, तो इसमें ऑप्शन सही है बी, यह उपधारणा करेगा कि ऐसे व्यक्ति ने उस अपराध का दुष्प्रेरण किया है। ठीक है, पैंतीसवां क्वेश्चन कौन सा है? पैंतीस, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा आठ के तहत न्यायालय द्वारा कौन सी उपधारणा अपराध कारित करने के संबंध में जाएगी? तो याद रखना आपको पैंतीस का डी ऑप्शन उपयुक्त सभी, सामान्य आशय, सामान्य उद्देश्य, दुष्प्रेरण, डी ऑप्शन सही है इसमें। छत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अपराध के लिए के निवारण उससे निपटने के लिए राज्य सरकार के किसी अधिकारी को किसी जिले या उसके भाग में पुलिस अधिकारियों द्वारा प्रयुक्त शक्तियां प्रदान कर सकेगा या कर सकेगी? तो याद रखिए छत्तीस का सी ऑप्शन है राज्य सरकार, छत्तीस का सी है। फिर है सैंतीस, निम्नांकित में से कौन संविधान के अनुच्छेद दो सौ चवालीस में यथा निर्दिष्ट अनुसूचित क्षेत्रों से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की के अध्याय दो के तहत अपराध करने की संभावना वाले व्यक्ति को उस क्षेत्र से हटाए जाने का निर्देश दे सकता है? तो याद रखिए सैंतीस का ए है विशेष न्यायालय, ये ऑप्शन है सैंतीस का। ठीक है, अड़तीस है, अड़तीसवां क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम नवासी की धारा दस एक के तहत आदेश से प्रभावित व्यक्ति आदेश की तारीख से कितने समय के भीतर आदेश को प्रीति सहायता या उप उपांतरित करने के लिए अभ्यावेदन प्रस्तुत कर सकता है? तो आपको याद रखना है अड़तीस का है बी ऑप्शन, तीस दिन के भीतर। उनतालीस, यदि कोई व्यक्ति जिसकी धारा दस के तहत किसी क्षेत्र में से हट जाने के लिए कोई आदेश जारी किया जाता है तब उसे विशेष न्यायालय के किसी किस परिस्थिति के अनुसार गिरफ्तार कर सकेगा? तो उनतालीस का है सी, उपयुक्त दोनों परिस्थितियों के अनुसार, यदि दिशा या निर, यदि निर्देशानुसार हटने में असफल रहे वो, यदि हटने के उपरांत विशेष न्यायालय की लिखित अनुज्ञा के बिना निर्धारित अवधि के भीतर प्रवेश करता है। फिर है चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस, प्रत्येक ऐसा व्यक्ति जिसके विरुद्ध धारा दस के अधीन आदेश दिया किया गया है, विशेष न्यायालय द्वारा ऐसी उपेक्षा की जाने पर कि निम्नलिखित में से निम्नांकित में से किसको अपने माप और फोटो लेने देना लेने देगा? तो याद रखिए चालीस का है ए, किसी पुलिस अधिकारी को। इकतालीस क्वेश्चन, वह व्यक्ति जिसके विरुद्ध अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति अत्याचार अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा दस के अधीन आदेश पारित किया गया है, यदि अपना माप और फोटो लेने लिए जाने का प्रतिरोध करता है तो वह किस धारा के अंतर्गत अपराधी समझा जाएगा? तो याद रखिए इकतालीस का है सी, धारा एक सौ छियालीस भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति धारा बारह दो के अधीन लिए जाने वाले माप या फोटो का प्रतिरोध या उसके इनकार करता है तो उसकी कृत्य समझा जाएगा। तो ये याद रखना है, इसमें धारा बारह इसी अधिनियम की है। ठीक है, अब है बयालीस का, तो बयालीस का है I P C की धारा एक सौ छियासी के अधीन। ठीक है, फिर है तैंतालीस क्वेश्चन, यदि कोई व्यक्ति धारा दस के अधीन किए गए विशेष न्यायालय के आदेश का उल्लंघन करेगा तो वह दंडनीय होगा। तो याद रखिए तैंतालीस का है ए, एक वर्ष तक के कारावास से, ये ऑप्शन सही है। चवालीसवां क्वेश्चन है, अत्याचार निवारण के लिए राज्य शासन विशेष न्यायालय का गठन निम्न धारा के अंतर्गत करता है, तो धारा चौदह, ये ऑप्शन सही है। फिर है पंद्रहवा, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत विशेष न्यायालय का गठन किया जाता है। तो याद रखिए पैंतालीस का है ए, शीघ्र विचारण का उपबंध करने के प्रयोजन के लिए, ए ऑप्शन सही है। छियालीसवां क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत विशेष न्यायालय कौन गठित करता है? तो याद रखिए छियालीस छियालीस का सी, राज्य सरकार द्वारा राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सहमति से। फिर है सत्रह सैंतालीस, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम के अंतर्गत विशेष न्यायालय की स्थापना कौन करता है? तो याद रखिए इसमें है राज्य सर के न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सहमति से राज्य सरकार, सी ऑप्शन सही है। अड़तालीस अड़तालीस का क्या है? अड़तालीस अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत विशेष न्यायालय का गठन कौन करता है? तो याद रखिए अड़तालीस का है सी, संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय से सहमति कर राज्य सरकार। उनचास अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत दंडनीय अपराध के विचारण की अधिकारिता की निम्न में से किसको कह किसको है? तो याद रखिए उनचास का है ए, विशेष न्यायालय को। पचासवां क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निषेध अधिनियम के अंतर्गत किन न्यायालयों को विशेष न्यायालय भी निर्दिष्ट किया जाता है? तो याद रखिए पचास का है ए, सत्र न्यायालय।
अब बात करते हैं आगे इक्यावन क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अधीन अपराध का विचारण किया जा सकता है। तो इसमें है इक्यावन सी ऑप्शन, ऐसे पत्र न्यायालय द्वारा जो राज्य सरकार द्वारा इस हेतु विशेषता विनिर्दिष्ट किया गया हो। सी ऑप्शन है इक्यावन का। बावन, राज्य सरकार उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सहमति से राजपत्र में अधिसूचना द्वारा इस अधिनियम के अधीन अपराधों के विचारण हेतु प्रत्येक जिले के लिए एक विशेष न्यायालय विनिर्दिष्ट कर सके जिसका पीठासीन अधिकारी होगा। तो इसमें बावन का है सी, सेंसन न्यायालय, बावन का सी ऑप्शन सही है। ठीक है, फिर तिरपनवा क्वेश्चन, तिरपन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरपन, निम्न में से कौन विशेष न्यायालय में मामलों के संचालन के प्रयोजन के लिए विशेष लोक अभियोजक की नियुक्ति कर सकेगा? तो याद रखिए तिरपन का है राज्य सरकार, बी ऑप्शन सही। चौवन, विशेष लोक अभियोजक के लिए निम्नांकित में से कितने वर्ष तक अधिवक्ता के रूप में विधि व्यवसाय का अनुभव आवश्यक है? तो याद रखिए चौवन का है बी ऑप्शन, सात वर्ष। पचपनवा, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा सोलह के तहत राज्य सरकार की सामूहिक जुर्माना जुर्माना अधिरोपित करने की शक्ति का प्रावधान निम्नांकित में से कौन से अधिनियम के उपबंध के अधीन किया गया? तो याद रखिए पचपन का है बी, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की धारा दस का के तहत, बी ऑप्शन सही है इसमें पचपन का। फिर है छप्पनवा क्वेश्चन, कौन सा छप्पनवा, निम्नांकित में से कौन अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत किसी क्षेत्र को अत्या अत्याचारग्रस्त क्षेत्र घोषित कर सकेगा और शांति और सदाचार बनाए रखने तथा लोक व्यवस्था और प्रशांति बनाए रखने के लिए आवश्यक कार्रवाई कर सकेगा? छप्पन छप्पन का है उपयुक्त सभी, जिला या उपखंड मजिस्ट्रेट, कार्यपालक मजिस्ट्रेट, पुलिस अधीक्षक से अनिम्न पंक्ति का कोई भी पुलिस अधिकारी। फिर है संतावन क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत लोक व्यवस्था और शांति बनाए रखने तथा अत्याचार घोषित क्षेत्रों में अत्याचार रोकने के लिए कौन उत्तरदायी है? तो याद रखिए संतावन का है डी, उपयुक्त सभी, जिला मजिस्ट्रेट, उपखंड मजिस्ट्रेट, पुलिस अधिकारी जो उप पुलिस उप अधीक्षक के पद से नीचे का ना हो। ठीक, बात करते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन अंठावन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अधीन अपराध करने वाले व्यक्ति को दंड संहिता की धारा चार सौ अड़तीस लागू न होना प्रावधानित है। तो याद रखिए सी ऑप्शन में धारा अठारह के तहत अंठावन का सी है। उनसठ, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की किस धारा में अग्रिम जमानत का प्रतिबंधित है, जमानत प्रतिबंधित है? तो याद रखिए धारा अठारह का में, क्योंकि पता है आपको पहले अग्रिम जमानत दी जाने की स्वीकृति मिल गई थी, तो संसद ने एक विधेयक लाकर धारा अठारह का जोड़ी गई है। ठीक है, अठारह का जोड़ी गई है, याद रखिए अठारह का ऑप्शन पर डिपेंड करता है। अगर अठारह आता है केवल तो अठारह लगा सकते हैं, और अगर अठारह का आ रहा है तो याद रखिए का ऑप्शन सही है, अठारह का। फिर है साठ, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अधीन अपराध में आरोपित अभियुक्त निम्न प्रावधानों के अधीन जमानत हेतु आवेदन नहीं कर सकता है। तो याद रखिए साठ, साठ का बी है, धारा अंतर्गत धारा चार सौ अड़तीस दंड प्रक्रिया संहिता के तहत, बी ऑप्शन सही है इसमें। फिर है इकसठ, क्या है इकसठ, क्वेश्चन नंबर इकसठ, कौन सा क्वेश्चन नंबर इकसठ, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के किसी सदस्य के प्रति अत्याचार के दोषी वयस्क व्यक्ति को परिवीक्षा पर इकसठवा इकसठ का बी नहीं छोड़ा जा सकता है। बासठ, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ साठ या अपराधी परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अंठावन के प्रावधान इस अधिनियम के अधीन अपराधों के दोषी व्यक्ति के लिए सामान्यतः लागू नहीं होते, लेकिन यह उपबंध तब लागू हो सकते हैं यह अपराधी की आयु अठारह वर्ष से अधिक नहीं है तो। ठीक है, बी ऑप्शन है बासठ का। तिरसठ, क्वेश्चन नंबर है तिरसठ, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, कौन सा है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अधीन कोई अपराध करने का दोषी पाए जाने वाले व्यक्ति के संबंध में अपराधी परिवीक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के प्रावधान प्रावधान लागू नहीं होंगे यदि उसकी आयु अठारह वर्ष से अधिक है। बी ऑप्शन सही है। ठीक है, फिर है चौंसठ, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, निम्नांकित में से कौन ऐसे नियमों के अधीन रहते हुए जो केंद्रीय सरकार असनिर्मित बनाए इस नियम के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए ऐसे उपाय करेगी जो आवश्यक हो? तो याद रखिए इसमें सी ऑप्शन राज्य सरकार, सी ऑप्शन सही है चौंसठ का। पैंसठ, कौन सा पैंसठ नंबर, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत प्रभावी क्रियान्वयन के लिए विशेषता होगी। तो याद रखिए पैंसठ का है डी ऑप्शन सही, उपयुक्त सभी। विधिक सहायता, पीड़ितों का सामाजिक और आर्थिक पुनरुद्धार, विचारण के दौरान साक्षी व्यय। फिर है छियासठ क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन व्यक्ति वर्ष के संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर धारा इक्कीस के उपबंधों के अधीन किए गए उपायों के संबंध में एक रिपोर्ट रखेगी? तो याद रखिए छियासठ बी, केंद्रीय सरकार, बी ऑप्शन सही है। सड़सठ क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के की निम्नांकित में से किस धारा के अंतर्गत सद्भावना पूर्वक की गई कार्रवाई के लिए संरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो आपको याद रखना है सड़सठ का बी ऑप्शन सही है, धारा बाईस। फिर है अड़सठ क्वेश्चन नंबर, का ने अपने अनुसूचित जाति के नौकर का कोई व्यक्ति ने अपने अनुसूचित जाति के नौकर को जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करते हुए आदेशित किया है। कोई सबूत इस बात का नहीं है कि का ने नौकर को इरादतन अपमानित किया है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी क्या इस मामले में लागू होता है? तो याद रखिए अड़सठ बी ऑप्शन नहीं। फिर है उनहत्तर, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा तेईस के अंतर्गत राजपथ में सूचना द्वारा इस अधिनियम के प्रयोजनों को क्रियान्वित करने के लिए नियम बनाने का अधिकार किसको है? तो याद रखिए उनहत्तर का है ए, केंद्र सरकार को। फिर है सत्तर, निम्नांकित में से कौन राजपथ में अधिसूचना द्वारा इस अधिनियम के प्रयोजनों को क्रियान्वित करने के लिए नियम बना सकती है? तो सत्तर का बी ऑप्शन है केंद्र सरकार। ठीक है, अगला है बात इकहत्तर, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की धारा तेईस के अधीन इस अधिनियम के प्रयोजनों को क्रियान्वित करने के लिए नियम बनाने का अधिकार किसको प्राप्त है? तो याद रखिए इकहत्तर का है, इकहत्तर का बी, केंद्र सरकार को। बहत्तर क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम के अधीन बनाया गया प्रत्येक नियम बनाए जाने के पश्चात यथाशीघ्र संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष जब वह सत्य में हो कुल कितनी अवधि के लिए रखा जाना जाएगा रखा जाएगा? तो बहत्तर का बी, तीस दिन के लिए, बी ऑप्शन सही है इसमें। तिहत्तर क्वेश्चन नंबर, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम के अधीन सद्भावना पूर्वक की गई या की जाने के लिए आश्रित किसी बात के लिए कोई भी बात, अभियोजन या अन्य विधिक कार्यवाही निम्नांकित में से किसके विरुद्ध नहीं होगी? तो याद रखिए तिहत्तर का है डी, उपयुक्त सभी के विरुद्ध, केंद्र सरकार के विरुद्ध, राज्य सरकार के विरुद्ध, सरकार के किसी अधिकारी या प्राधिकारी प्राधिकारी के विरुद्ध। चौहत्तरवां क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत किए गए अपराध का अन्वेषण करने के लिए नियुक्त अन्वेषण अधिकारी अपनी अन्वेषण रिपोर्ट कितने समय के भीतर देगा? तो याद रखिए चौहत्तर का तीस दिन के भीतर, ए ऑप्शन सही है। फिर है पचहत्तर, कौन सा पचहत्तर, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण नियमावली उन्नीस सौ पंचानवे की के नियम बारह चार के अंतर्गत किसी लैंगिक शोषण के अत्याचार से पीड़ित महिला के लिए क्षतिपूर्ति की राशि निर्धारित है। तो याद रखिए पचास हजार रुपये, ए ऑप्शन सही है। अनुसूचित जाति और अत्याचार एक नियमावली है उन्नीस सौ पंचानवे वाली, उसमें भी अठारह के करीब धाराएं हैं, नियम है, वो हम एक अगले लेक्चर में बात कर लेंगे अलग से, ठीक। तो ये थे हमारे अभ्यास प्रश्नोत्तर या क्विज, इसी से संबंधित उन्नीस सौ नवासी के एक्ट से संबंधित एस टी एक्ट।